नमस्कार दोस्तों, मैं डी के, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, जो हमने इस तरह का Poster Design किया हुआ है। अगर आप ऐसा Poster Design करना चाहते हैं, चुनाव प्रचार के लिए बनाना चाहते हैं, वो भी अपने मोबाइल से, तो आप कैसे बनाएंगे, यही हम आज के इस वीडियो में बताएंगे। तो आपको हमको फॉलो करना है। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल फ़ोन में पिक्सल लैब को ओपन कर लेना है। पिक्सल लैब आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा कि आपको पिक्सल लैब को कैसे डाउनलोड करना है, आप वीडियो को देखकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए, पिक्सल लैब को जब आप ओपन कर लेंगे तो आपको यहाँ पर एक डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपके सामने कुछ इस तरह का देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आपको एक न्यू टेस्ट मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको इस टेस्ट को ऊपर डिलीट वाले ऑप्शन से इस टेस्ट डिलीट करना है। इसके बाद आपको नीचे फोर्थ नंबर पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको इमेज साइज पे क्लिक करना है और यहाँ से सबसे पहले आपको इसका इमेज साइज चेंज करना है। जैसे कि अपने हिसाब से जो इमेज साइज रखना चाहते हैं, यहाँ से आपको इस तरह से इमेज साइज को चेंज करके यहाँ से डन करना है। यहाँ से भी आपको चेंज करना है। यहाँ से इस तरह से आपको इमेज साइज को रखने के बाद आपको यहाँ से डन कर देना है, ओके कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कलर वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से अगर आप कोई कलर देना चाहते हैं बॉर्डर के लिए तो आप यहाँ से कोई भी कलर दे के यहाँ पर रख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर ग्रेडियंट कलर रखना चाहते हैं तो नीचे आपको यहाँ पर ग्रेडियंट कलर मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और प्लस पे क्लिक करके यहाँ से आप ग्रेडियंट कलर रख सकते हैं। कुछ इस तरह का ग्रेडियंट कलर रख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर कोई बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा, ऊपर प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है। अब फ्रॉम गैलरी से आपको उस बैकग्राउंड को जो सेव किए हैं, डाउनलोड किए हैं, सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि इस तरह से आपको जब बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लेंगे, ओके कर देंगे। अब आपको इसको खींच के यहाँ पर अच्छे से इसको फिट करना है। यहाँ पर देख पाएंगे इस तरह से जब आप फिट करेंगे तो आपका ये अच्छे से सेट हो जाएगा। यहाँ पर थर्ड नंबर से आप यहाँ पर रिलेटिव पोजीशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। दोनों बीच का ऑप्शन है, क्लिक करके आप इसे अच्छे से सेट कर सकते हैं। देख पाएंगे हमारा हो गया। अब आपको यहाँ पर सबसे ऊपर कुछ टेक्स्ट लिखने हैं, तो उसके लिए आपको ऊपर प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करके न्यू टेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक न्यू टेक्स्ट एडिट करके यहाँ पर लिख लेना है। टेक्स्ट में आपको जैसे हिंदी में आप लिखते हैं सिंपली उस, उसी तरह से आप लिख लेंगे। अगर आप यूनिकोड निकालना जानते हैं, यूनिकोड यहाँ पर यूज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। डन करके आपको यहाँ से ओके करना है। इसके बाद आपको नीचे ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नीचे जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ए बी फॉन्ट का, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से नॉर्मल फॉन्ट यूज किए हैं तो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे फॉन्ट वाले ऑप्शन से। यूनिकोड यूज किए हैं तो मोबाइल फॉन्ट पे जाएंगे और यहाँ से आपको फॉन्ट को इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है। आप जो भी फॉन्ट रखना चाहते हैं सिलेक्ट करके आपको ओके करना है। अब आप इसका कलर देंगे तो आपको ऊपर कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
और यहाँ से आपको कोई भी कलर सेलेक्ट कर लेना है। आप जो भी कलर रखना चाहते हैं तो जैसे कि प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से मान लीजिए इस तरह का कलर रखना चाहते हैं तो सेलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे। नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर स्ट्रोक वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। इनेबल करके आपको प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसका कलर वाइट रखना है, ओके कर देना है। नीचे आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट रख लेने हैं, फाइव या सिक्स पॉइंट, ओके कर देंगे। शैडो देना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, इनेबल करेंगे और यहाँ से भी वाइट कलर सेलेक्ट करके आपको ओके कर देना है। इस तरह से आपका देख पा रहे होंगे ये टेस्ट हो गया। अब आपको इसी तरह से कुछ टेस्ट और लिखने हैं तो मैं आपको यहाँ पर एक दो टेस्ट लिख के और बता देता हूँ। तो आप प्लस पे क्लिक करेंगे, न्यू टेस्ट लेंगे और यहाँ से आपको टेस्ट को एडिट करके इस टेस्ट में आपको लिखना है आपको अपने ग्राम सभा का नाम, जैसे आप हिंदी में लिखते हैं इस तरह से आपको लिखना है। जो भी आपका ग्राम सभा है यहाँ पर आप लिख लेंगे, देख पा रहे होंगे ग्राम सभा, मान लीजिए यह इस तरह से आपका ग्राम सभा हो गया। इसके बाद आपको यहाँ से स्पेस दे के यहाँ से डन कर देना है, ओके कर देना है। इस टेस्ट को आपको नीचे यहाँ पर रखना है। ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आपको जाना है ए बी फ़ॉन्ट पे और यहाँ से आप फ़ॉन्ट को सिलेक्ट करेंगे, इस तरह से ओके कर देंगे। अब आप इसका कलर देंगे तो आपको कलर यहाँ पर मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे, प्लस पे क्लिक करके आपको इसका कलर ब्लैक रखना है, ओके कर देना है। नीचे आपको आना है, यहाँ पर स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इनेबल करना है और यहाँ से आपको व्हाइट कलर सेलेक्ट करके यहाँ से कुछ पॉइंट दे देना है, ओके कर देना है। शैडो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इनेबल करना है, यहाँ से व्हाइट कलर सेलेक्ट कर लेना है, ओके कर देना है। तो देख पा रहे होंगे इस तरह से आपका ए बी टेस्ट हो जाएगा। अब आपको इसी तरह से कई सारे टेस्ट लिखने हैं तो आपको लिख के उसका कलर फॉन्ट चेंज करके आपको रख लेने हैं। तो टेस्ट में क्या-क्या लिखना है ये हम आपको दिखाते हैं। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर हमने जो टेस्ट लिखा है bdc, यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस तरह से आपको लिख के यहाँ पर रखना है। यहाँ पर आपको लिख लेना है पद के, यहाँ पर लिख के नीचे रखना है। इसके नीचे हमने जो टेस्ट लिखा है यहाँ पर युवा प्रत्याशी, यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपको रख लेना है उसका कलर फॉन्ट चेंज करके। इसके नीचे आपको इस तरह का टेस्ट लिखना चाहते हैं चुनाव चिन्ह, यहाँ पर आप लिख के रख सकते हैं, इस तरह से आपका हो जाएगा। अब आपको प्रत्याशी का इमेज लगाना है और चुनाव चिन्ह का, तो आप प्लस पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में जाएंगे। अब फ्रॉम गैलरी से आपको प्रत्याशी का इमेज सेलेक्ट करना है सबसे पहले यहाँ से, और क्रॉप करके आपको ओके कर देना है। इस इमेज को आप यहाँ पर रखेंगे, यहाँ से इसका साइज इस तरह से आपको बड़ा कर देना है, देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपको साइज बड़ा करके यहाँ पर अच्छे से रख लेना है और यहाँ से आपको इसको लॉक कर देना है।
अब आपको चुनाव चिन्ह का पीएनजी इमेज लगाना है तो प्लस पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी में जाना है और जो भी चुनाव चिन्ह है आपको इमेज को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको क्रॉप करना है और क्रॉप करके आपको ओके कर देना है। इस इमेज को छोटा करके आपको यहाँ पर रखना है, देख पा रहे आपका हो जाएगा। अब आपको इसके नीचे कुछ टेक्स्ट लिखना है तो जैसे कि आप प्लस पे क्लिक करेंगे, न्यू टेक्स्ट लेंगे, टेक्स्ट में आपको लिख लेना है कैमरा और उसके नीचे आपको लिखना है पे मुहर लगाकर भारी बहुमत से विजयी बनाएं। यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर हमने टेक्स्ट में लिखा है कैमरा और इसके नीचे हमने लिखा है पे मुहर लगाकर भारी बहुमत से विजयी बनाएं। इस तरह का टेक्स्ट लिखना चाहते हैं तो आप लिख के यहाँ पर रख सकते हैं। इसके नीचे हमने यहाँ पर प्रत्याशी का नाम लिखा है तो आपको यहाँ पर अपना नाम लिख के रख लेना है, यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो इस तरह से हमारा जो चुनाव प्रचार के लिए बीडीसी पद हेतु पोस्टर बैनर है, आसानी से बनकर तैयार हो गया है। अगर आप इस तरह का पोस्टर बनाना चाहते हैं, डिजाइन करना चाहते हैं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन में, तो आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।